नमस्कार, Newstop India में आपका स्वागत है। मैं हर्षिता जौहरी। आइए रुक करते हैं आज की तमाम खबरों पर। शव नहीं मिलने से परिवारों की चिंता समा गई है। बगैर शव के संस्कार कैसे करेंगे? NDRF की टीम खोजकर जब शव नहीं निकल सके और वापस लौट गए, तब ग्रामीण और मृतक के परिजन ही शव खोजने में जुटे हैं। यह स्थिति राज्य के रांची सिल्ली विधानसभा क्षेत्र में देखने को मिली है। यहाँ के विधायक सुदेश कुमार महतो हैं, लेकिन इस घटना के बाद विधायक के द्वारा किसी प्रकार का बयान नहीं आया है। घटना के एक दिन बाद 24 घंटे बीतने के बाद NDRF की टीम घटनास्थल पहुंचती है। फिर एक दिन की तलाशी में शव नहीं मिलने पर NDRF की टीम वापस लौट जाती है और इधर ग्रामीण और मृतक के परिजन शव खोजने में लगे रहते हैं। दुख के साथ परेशान परिजन और गांव वालों की स्थिति संकट में स्थानीय विधायक समेत किसी राजनीतिक पार्टियों का साथ नहीं है। वहीं राज्य सरकार भी इस मामले पर अनजान बनी हुई है। दरअसल हुआ यह है कि रांची के सोनाहाथू स्वर्ण रेखा नदी सही घाट में डूबने से एक युवक की मौत हो गई। इसके बाद शव नहीं मिल रहा है। सोमवार को हुई घटना के बाद मंगलवार की सुबह NDRF की टीम घटनास्थल पहुंचकर शव की तलाश की, लेकिन शव नहीं मिला। सतीघाट घटनास्थल से तिरुलडीह तक शव खोजते हुए पहुंची, लेकिन शव नहीं मिला। हालांकि आसपास गांव के ग्रामीणों ने NDRF की टीम को सभी तरह की जानकारी दी। जिस जगह घटना घटी है उस स्थान में बड़े बड़े पत्थर हैं और गहरे गड्ढे भी हैं। शव नहीं मिलने पर NDRF की टीम वापस लौट गई। सोमवार 2 अगस्त को दर्जनों युवक नहाने के लिए गए। इस दौरान यह घटना घटी थी। वहीं मृतक उदय महतो के परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। NDRF की टीम पहुंचने पर परिजन और ग्रामीणों की उम्मीद थी कि शव मिलेगी और शव मिलेगा और अंतिम संस्कार कर सकेंगे, लेकिन शव नहीं मिलने पर NDRF की टीम बेरंग वापस लौट गई। बगैर शव के संस्कार कैसे करें? अब मृतक परिजनों के बीच चिंता समा गई है। वहीं क्षेत्र के राजनीतिक पार्टियों का लाभ भी नहीं मिल रहा। जहां शव नहीं मिलने तक NDRF की टीम को खोजने की जरूरत थी, वहां 9 घंटे तलाश करने के बाद NDRF की टीम वापस लौट गई। अब गांव के लोग और मृतक के परिजन शव खोजने में जुटे हुए हैं।